नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। अगर आप हरियाणा में रहते हैं, आपके पास फैमिली आईडी है, परिवार पहचान पत्र है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है। यहाँ पर पहले क्या होता था, अगर परिवार पहचान पत्र में फैमिली आईडी में आपकी इनकम एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से कम वेरीफाई होती थी तो आपका ayushman card बनता था, आप एलिजिबल थे। बट काफ़ी लोगों ने विरोध किया कि भाई जिनकी इनकम एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से ऊपर है उनका भी ayushman card बनाया जाए। सरकार ने इस बात को अब सुन लिया है और अब अगर आपकी इनकम एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से ऊपर है और तीन लाख रुपये तक है फैमिली आईडी के अंदर, तो भी आप अपना ayushman card बनवा सकते हैं, घर बैठे बनवा सकते हैं। ayushman card बनवाने के लिए आपको सबसे पहले आना होगा इस वेबसाइट पर। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, नहीं तो आप डायरेक्ट गूगल पर सर्च मार सकते हो चिर-, चिरायु आयुष्मान हरियाणा डॉट इन, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद आपको आवेदन के लिए क्लिक करें, इस पर क्लिक करना पड़ेगा। इसके बाद देखिए साफ साफ लिखा हुआ है कि जिन परिवारों की वार्षिक आय एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से तीन लाख रुपये तक है वो अपना ayushman card बनवा सकते हैं, ठीक है। जो ये लाभार्थी हैं वो परिवार को पंद्रह आठ दो हज़ार तेईस से, यानी कि आज की तारीख है हमारी पंद्रह आठ, तो अब से ये स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पर आपको शुल्क देना पड़ेगा। शुल्क कितना लगेगा लगेगा वो बता दूंगा मैं आपको। पंद्रह सौ रुपये का शुल्क लगेगा, पर फ़ायदा बहुत है क्योंकि पाँच लाख रुपए तक आप यहाँ पर इलाज करवा सकते हो। बिल्कुल भी आप डिले ना करें, फटाफट अपना ayushman card बनवा लें, ठीक है। ayushman card बनाने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर इस पर क्लिक करना पड़ेगा और सहमत और जारी रखें पर क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी फैमिली आईडी डालनी पड़ेगी और यहाँ पर ओटीपी आएगा आपकी फैमिली आईडी पर, उसके बाद प्रस्तुत करने पर क्लिक करना है। इसके बाद देखिए आपकी सारी डिटेल यहाँ पर खुल जाएगी, जैसे कि आपकी फैमिली आईडी नंबर, आपके परिवार में जितने भी सदस्य हैं जो कि आपकी फैमिली आईडी जुड़े हुए हैं, सबका नाम आपको यहाँ पर दिख जाएगा, ठीक है। सब कुछ चेक कर लेना, अगर सब कुछ ओके है सिंपली आपको पात्रता देखे पे क्लिक करना है, यहाँ पर इधर क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ऊपर लिखा गया है you are eligible, यानी कि हमारा ayushman card बन सकता है, ठीक है। सिंपली भुगतान के लिए आगे बढ़े पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये की पेमेंट करनी पड़ेगी। पेमेंट आप चाहो तो यूपीआई के थ्रू, चाहे ऑनलाइन वॉलेट के थ्रू, चाहे डेबिट कार्ड, चाहे नेट बैंकिंग, चाहे क्रेडिट कार्ड, किसी के थ्रू भी यहाँ पर कर सकते हो। पेमेंट करने के लिए आपको भुगतान करें पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप भुगतान करें पे क्लिक करेंगे, इसके बाद आप पेमेंट कर देना। पेमेंट करने के बाद आपको एक रेफरेंस नंबर मिलेगा और उस रेफरेंस नंबर से आप चेक कर सकते हो कि आपकी पेमेंट सक्सेसफुल हुई है या नहीं हुई है और आपका जो कार्ड है वो कहाँ तक पहुँचा है। चेक करने के लिए आपको होम पेज पर आना होगा और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है भुगतान स्थिति जांचें, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। इसके बाद लेन देन आईडी, पीपीआई आईडी आपको डालनी पड़ेगी, ठीक है। तो अपनी जो फैमिली आईडी है वो आप यहाँ पर डाल देना। इसके बाद देखें पे क्लिक करना है।
तो दोस्तों ये था पूरा तरीका online ayushman card अप्लाई करने का। इसके अलावा अगर आपको कहीं भी दिक्कत आ रही है तो प्लीज़ कमेंट कर देना। वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर कर देना। Thank you very much.